दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों के अभ्यास सेट में प्रस्तुत है प्राचीन भारत में स्थापत्य कला से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों ये वीडियो कला और संस्कृति के स्थापत्य कला खंड के लिए भी विशेष रूप से उपयोगी है, तो आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। आइए शुरू करते हैं प्राचीन भारत में स्थापत्य कला से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। पहला प्रश्न है दोस्तों, नागर, द्रविड़ और बेसर क्या है? ऑप्शन है भारतीय उपमहाद्वीप के तीन मुख्य जाति समूह, दूसरा है कि तीन मुख्य भाषा वर्ग जिसमें भारत की भाषाओं को विभक्त किया जा सकता है, तीसरा है भारतीय मंदिर वास्तु की तीन प्रमुख शैलियां, या फिर भारत में प्रचलित तीन मुख्य संगीत घराने। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारतीय मंदिर वास्तु की तीन प्रमुख शैलियां। दोस्तों नागर, द्रविड़ और बेसर भारतीय मंदिर वास्तुकला की तीन प्रमुख शैलियां हैं। नागर शैली समस्त उत्तरी भारत में प्रचलित है। ओडिशा के मंदिर शुद्ध रूप से इसी शैली के हैं। द्रविड़ शैली का प्रसार दक्षिण भारत में विशेषकर कृष्णा नदी और कुमारी अंतरीप के मध्य में था और बेसर शैली का विकास नागर और द्रविड़ शैलियों के मिश्रण से हुआ है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि किस वंश के राजाओं ने खजुराहो स्थित मंदिरों का निर्माण करवाया था? तो आप बिना विकल्प के भी इस प्रश्न का उत्तर बता सकते हैं कि खजुराहो के मंदिरों का निर्माण चंदेल वंश के शासकों द्वारा कराया गया था। ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, खजुराहो का मातंगेश्वर मंदिर समर्पित है किसको? विष्णु को, शिव को, सूर्य को या पार्वती को? तो सही उत्तर है खजुराहो का मातंगेश्वर मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। तो याद रखिएगा दोस्तों, खजुराहो का मातंगेश्वर मंदिर भगवान शिव को समर्पित है और इस मंदिर का निर्माण नागर शैली में हुआ है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर खजुराहो में नहीं है? कंदरिया महादेव, चौसठ योगिनी, दशावतार या चित्रगुप्त? तो सही उत्तर दशावतार मंदिर। दोस्तों दशावतार मंदिर देवगढ़ ललितपुर उत्तर प्रदेश में है और ये मंदिर गुप्तकालीन है। शेष सभी मंदिर खजुराहो मध्य प्रदेश में है और चंदेल राजाओं द्वारा बनवाए गए हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, सूची एक का सूची दो के साथ सुमेलन करिए और दिए गए कोट के साथ सही उत्तर का चयन करिए। स्तूप, तो स्तूप जो है सांची का स्तूप विख्यात है। चित्रकारी, तो बाघ गुफाओं की चित्रकारी प्रसिद्ध है। कनिष्क की सिरविहीन मूर्ति तो ये मथुरा से प्राप्त हुई है और दशावतार मंदिर आपका देवगढ़ में स्थित है।
तो सही विकल्प हो जाएगा दो एक चार तीन। यहाँ पर देखिए दो एक चार तीन आपका ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका शिखर द्रविड़ शैली में बना हुआ है, आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, इसमें आपको बताना है कि किसका शिखर द्रविड़ शैली में बना है। भीतरगांव मंदिर, ग्वालियर का तेली मंदिर, कंदरिया महादेव मंदिर या ओसिया मंदिर। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ग्वालियर का तेली मंदिर, ऑप्शन बी। दोस्तों ग्वालियर के तेली मंदिर का शिखर द्रविड़ शैली में बना है, जबकि अन्य स्थापत्य नागर शैली में बने हैं। इसकी वास्तुशैली में हिंदू और बौद्ध वास्तुकला का मिश्रण है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस केंद्र में एक सौ से अधिक बौद्ध गुफाएं हैं? अजंता, कार्ले, कन्हेरी या राजगृह? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा कन्हेरी, ऑप्शन सी। दोस्तों महाराष्ट्र में मुंबई शहर के पश्चिमी क्षेत्र में जो बसा बोरीवली है, इसके उत्तर में कन्हेरी की गुफाएं स्थित हैं। यहाँ पर सौ से अधिक गुफाएं उपलब्ध हैं, जिनका निर्माण प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व में किया गया था। अगले प्रश्न पर आते हैं, आबू का जैन मंदिर किससे बना है? तो ऑप्शन है आपके बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, ग्रेनाइट या संगमरमर से। तो सही उत्तर है संगमरमर से बना हुआ है माउंट आबू का जैन मंदिर। दोस्तों आबू के दिलवाड़ा जैन मंदिर संगमरमर के बने हैं, जिनमें से बिमल वशाही मंदिर का निर्माण गुजरात के सोलंकी शासक भीमदेव प्रथम के सामंत बिमल शाह के द्वारा कराया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, एलिफेंटा के प्राचीन स्मारक हैं बौद्ध, जैन, शैव या फिर वैष्णव। इनमें से कोटों की सहायता से आपको बताना है। तो इसमें सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? बौद्ध और शैव। देखिए ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, एक और तीन। कैसे? तो एलिफेंटा से सात गुफा मंदिर प्राप्त हुए हैं, जिसमें हिंदू मंदिर मुख्यतः शिव से संबंधित मूर्तियां हैं और साथ ही यहाँ दो बौद्ध गुफाएं भी हैं। तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, एलिफेंटा के प्रसिद्ध शैल को काटकर बनाए गए मंदिरों का श्रेय दिया जाता है किसको? चालुक्यों को, चोलों को, पल्लवों को या फिर राष्ट्रकूटों को? तो सही उत्तर है एलिफेंटा के शैल को काटकर बनाए गए मंदिरों का श्रेय राष्ट्रकूटों को दिया जाता है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी गुफा त्रिमूर्ति के लिए विख्यात है? अजंता, भाजा, एलिफेंटा या एलोरा? तो सही उत्तर है एलिफेंटा गुफा से प्रसिद्ध त्रिमूर्ति शिव की प्रतिमा प्राप्त हुई है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, बार-बार परीक्षाओं में पूछा भी गया है कि कहाँ से त्रिमूर्ति जो है त्रिमूर्ति कहाँ से किस गुफा से प्राप्त हुई है? तो सही उत्तर है एलिफेंटा गुफा में प्रसिद्ध त्रिमूर्ति शिव की प्रतिमा प्राप्त हुई है। अगला प्रश्न है कि पश्चिमी भारत में प्राचीनतम शैलकृत गुफाएं कहाँ पर हैं, आपको बताना है। तो यहाँ पर तीन तीन जगहों का जोड़ा बनाया गया है। सही उत्तर नासिक, एलोरा और अजंता हो जाएगा। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। दोस्तों, पश्चिमी भारत में प्राचीनतम शैलकृत गुफाएं नासिक, एलोरा और अजंता में हैं और ये तीनों ही स्थल भारत के महाराष्ट्र राज्य में स्थित हैं। अगला प्रश्न है, एलोरा गुफाओं का निर्माण किसने करवाया था? तो एलोरा से राष्ट्रकूट, रा लास्ट में है, राष्ट्रकूट हो जाएगा। सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा। दोस्तों, राष्ट्रकूट शासक उत्साही निर्माता थे। उन्होंने महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित एलोरा गुफाओं का निर्माण करवाया और ये गुफाएं अपने शैलकृत स्थापत्य के लिए विश्व प्रसिद्ध हैं। अगला प्रश्न है, किस वंश ने एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था? तो सही उत्तर है एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम के द्वारा करवाया गया था। तो याद रखिएगा, कृष्ण प्रथम एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण कराने वाला शासक था। अगला प्रश्न है, एलोरा में गुफाएं और शैलकृत मंदिर किसके हैं? बौद्धों के, बौद्ध और जैनों के, हिंदुओं और जैनों के, या फिर हिंदुओं, बौद्धों और जैनों के? तो सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा। एलोरा में गुफाएं और शैलकृत मंदिर दोस्तों हिंदुओं, बौद्धों और जैनों तीनों से संबंधित हैं। एलोरा की गुफाएं महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में हैं। इन गुफाओं में गुफा संख्या एक से बारह तक बौद्ध, तेरह से उनतीस तक हिंदू और तीस से चौंतीस तक ये जैनों से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक शैलकृत स्थापत्य का उदाहरण है, आपको बताना है। तो उत्तर है एलोरा का कैलाश मंदिर। दोस्तों, एलोरा का कैलाश मंदिर शैलकृत स्थापत्य का आश्चर्य माना जाता है। द्रविड़ शैली के इस विश्व प्रसिद्ध मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने करवाया था। अगला प्रश्न है, किस धर्म को राष्ट्रकूटों का संरक्षण प्राप्त था, आपको बताना है। तो सही उत्तर है जैन धर्म को, ऑप्शन बी। दोस्तों, राष्ट्रकूट शासकों के समय वैसे तो ब्राह्मण धर्म का महत्व था, लेकिन ब्राह्मण धर्म की तुलना में जैन धर्म का अधिक प्रचार प्रसार था और इसे राजकीय संरक्षण भी प्राप्त था। तो याद रखिएगा, राष्ट्रकूटों का संरक्षण जैन धर्म को प्राप्त था। अगला प्रश्न है दोस्तों, अजंता की कला को इनमें से किसने प्रश्रय या सहायता दिया था, आपको बताना है। चालुक्य, पल्लव, वाकाटक या गंग ने। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा, पहले व्याख्या देखिए। दोस्तों, अजंता की गुफाएं औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित हैं। ये गुफाएं वाकाटक, गुप्त आदि शासकों के काल में निर्मित कराई गई थीं। तो महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें है और आप जान लीजिए इसमें चालुक्य और वाकाटक दोनों ही हो जाएंगे, ए और सी दोनों ही इस प्रश्न के उत्तर में आ जाएंगे, क्योंकि अजंता की जो कला है काफ़ी लंबे समय तक विकसित हुई है, इसमें इसका निर्माण काफ़ी लंबे समय तक हुआ था। और आप जान लीजिए कि ये गुफाएं वाकाटक, गुप्त आदि शासकों के काल में निर्मित हुई थीं। अगला प्रश्न है, कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया था, आपको बताना है। तो शासक का नाम है नरसिंह देव बर्मन। देखिए, नरसिंह देव बर्मन ने पुरी स्थित कोणार्क के विशाल सूर्य मंदिर का निर्माण करवाया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसे काला या श्याम पैगोडा के नाम से जाना जाता है? शोर मंदिर, खजुराहो का मंदिर, कोणार्क का सूर्य मंदिर या देवगढ़ का मंदिर। तो सही उत्तर कोणार्क का सूर्य मंदिर, इसे ब्लैक पैगोडा या काला पैगोडा के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मोढेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो मोढेरा का सूर्य मंदिर गुजरात में स्थित है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। और इसका निर्माण सोलंकी वंश के राजा भीमदेव प्रथम के द्वारा कराया गया था। अगला प्रश्न है, लिंगराज मंदिर कहाँ पर स्थित है, आपको बताना है। तो सही उत्तर भुवनेश्वर में स्थित है लिंगराज मंदिर। दोस्तों, लिंगराज मंदिर ओडिशा के भुवनेश्वर में स्थित है। इस मंदिर की शैली नागर शैली का सर्वोत्तम उदाहरण है। अगला प्रश्न बहुत ही आसान सा है कि जगन्नाथ मंदिर आपको बताना है किस राज्य में स्थित है। तो सही उत्तर है जगन्नाथ मंदिर ओडिशा के पुरी, पुरी जिले में स्थित है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। और इस राज्य में प्रसिद्ध लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर और कोणार्क सूर्य मंदिर पुरी में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भुवनेश्वर और पुरी के मंदिर किस शैली में निर्मित हैं, आपको बताना है। तो सही उत्तर है नागर। यहाँ पर ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर और कोणार्क सूर्य मंदिर पुरी ये नागर शैली में निर्मित हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, जगन्नाथपुरी मंदिर के गर्भगृह में भगवान जगन्नाथ, सुभद्रा और बलभद्र की मूर्तियां बनी हुई हैं किसकी?
पत्थर की, धातु की, लकड़ी की या फिर कांच की? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? लकड़ी की। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। दोस्तों, जगन्नाथपुरी मंदिर के गर्भगृह में भगवान जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा की मूर्तियां काष्ठ निर्मित यानी लकड़ी की हैं। ऐसी मान्यता है कि इन मूर्तियों का निर्माण स्वयं भगवान विष्णु द्वारा बढ़ई के रूप में किया गया था। <clears throat> अगला प्रश्न है, द्रविड़ शैली के मंदिरों में गोपुरम का तात्पर्य क्या है? तो आप जानते भी होंगे दोस्तों, गोपुरम तोरण के ऊपर बने अलंकृत और बहुमंजिला भवन को तोरण कहा जाता है। पांड्यों के राज्यकाल में द्रविड़ शैली पनपती रही थी। पांड्य पांड्यकाल में मंदिर छोटे होते थे, लेकिन उनके प्रांगण के चारों ओर अनेक प्राचीर बनाए जाते थे। <clears throat> ये प्राचीर सामान्य होते थे, लेकिन इनके प्रवेश द्वार जिन्हें गोपुरम कहा जाता था, भव्य और विशाल और प्रचुर मात्रा में शिल्पकारिता से अलंकृत होते थे। पांड्यकालीन वास्तुकला की विशेषता मंदिर नहीं अपितु गोपुरम है। अगला प्रश्न है दोस्तों, महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? चोलों के द्वारा, पल्लवों द्वारा, चेदियों के द्वारा या चालुक्यों के द्वारा? तो सही उत्तर महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण पल्लव शासकों के द्वारा कराया गया था। तो याद रखिएगा, <clears throat> महाबलीपुरम में जो रथ मंदिर हैं उनका निर्माण पल्लव शासकों के द्वारा कराया गया और रथ मंदिर जो हैं वो एकाश्म पत्थर से निर्मित हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रथ मंदिर सबसे छोटा है? द्रौपदी रथ, भीम रथ, अर्जुन रथ या धर्मराज रथ? तो सही उत्तर है दोस्तों द्रौपदी रथ जो है ये सबसे छोटा है। पल्लवकालीन जो मंदिर हैं, मामल्ल शैली में बने मंदिर या रथ हैं, ये एकाश्मक मंदिरों में द्रौपदी रथ सबसे छोटा है। इसमें किसी प्रकार का अलंकरण नहीं मिलता और ये सिंह और हाथी जैसे पशुओं के आधार पर टिका हुआ है। अगला प्रश्न है कि प्राचीन नगर तक्षशिला निम्नलिखित में से किसके बीच स्थित था, आपको बताना है। तो सही उत्तर तक्षशिला सिंधु और झेलम नदियों के बीच, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों आप सभी के लिए। तक्षशिला के बारे में तो हम ऐसे जान लेते हैं कि तक्षशिला जो है ये शिक्षा का केंद्र था, लेकिन ये तक्षशिला नगर ये सिंधु और झेलम नदियों के किनारे स्थित था, आप जान लीजिए। तक्षशिला की इतिहास में प्रसिद्धि का कारण उसका ख्याति प्राप्त शिक्षा का केंद्र होना था।
अगला प्रश्न है, दिलवाड़ा का जैन मंदिर स्थित है कहाँ पर? तो ये माउंट आबू में स्थित है। माउंट आबू राजस्थान में दिलवाड़ा का जैन मंदिर है और ये सिरोही जनपद राजस्थान में है। इनमें सबसे प्रसिद्ध विमल वासाही मंदिर है। चालुक्य शासक भीमदेव प्रथम के सामंत विमल शाह ने इसे बनवाया था। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो सही उत्तर है विरूपाक्ष मंदिर कर्नाटक के हम्पी में स्थित है। याद रखिएगा, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों, विरूपाक्ष मंदिर कर्नाटक राज्य के हम्पी में है और ये मंदिर भगवान शिव को समर्पित है, जो यहाँ विरूपाक्ष के नाम से जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में पंचायतन शब्द किसे निर्दिष्ट करता है? तो सही उत्तर मंदिर रचना शैली ऑप्शन सी हो जाएगा। दोस्तों, डॉक्टर बद्रीनाथ कपूर द्वारा रचित बृहद प्रामाणिक हिंदी कोश के मूल संपादक आचार्य रामचंद्र वर्मा के अनुसार पंचायतन एक पुल्लिंग शब्द है जो किसी देवता और उसके साथ चार देवताओं की मूर्तियों के समूह के लिए प्रयुक्त होता है, जैसे शिव पंचायतन, राम पंचायतन। स्पष्ट है कि पंचायतन शब्द मंदिर रचना शैली को निर्दिष्ट करता है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध नैमिषा नैमिषारण्य तीर्थ निम्न जनपदों में से किस एक में स्थित है? तो नैमिषारण्य उत्तर प्रदेश के सीतापुर जिले में स्थित है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि यहाँ महर्षि दधीच ने देवताओं को अपनी अस्थियां दान दी थीं, जिससे निर्मित वज्र द्वारा देवराज इंद्र ने दैत्यों का वध किया था। अगला प्रश्न है, अंकोरवाट मंदिर समूह किस देश में स्थित है? इंडोनेशिया, म्यांमार, श्रीलंका या कंपूचिया? तो सही उत्तर है कंपूचिया या कंबोडिया में। दोस्तों, अंकोरवाट मंदिर समूह का निर्माण कंपूचिया वर्तमान कंबोडिया के शासक सूर्यवर्मन द्वितीय द्वारा बारहवीं शताब्दी के प्रारंभ में अपनी राजधानी यशोधरापुर वर्तमान में अंगकोर में कराया गया था और ये एक नहीं अपितु कई मंदिरों का समूह है। अगला प्रश्न है, बोरोबुदुर स्तूप कहाँ पर स्थित है? आपको बताना है। तो ये जावा में स्थित है। दोस्तों, बोरोबुदुर का प्रख्यात स्तूप इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर स्थित है। ये एक यूनेस्को द्वारा मान्यता प्राप्त वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। अगला प्रश्न है, छठवीं से आठवीं सदी में निम्नलिखित के द्वारा मंदिर निर्माण को पर्याप्त संरक्षण मिला था किसके द्वारा? पल्लव और चालुक्य, गुप्त, मौर्य या फिर चोल के द्वारा? तो सही उत्तर है पल्लव और चालुक्यों द्वारा। दोस्तों, छठवीं से आठवीं सदी यानी 550 से 750 ईस्वी पल्लव और चालुक्य राजवंश ने मंदिर निर्माण को पर्याप्त संरक्षण दिया था।
अगला प्रश्न है, चित्रकलाओं या पेंटिंग में बृहद पैमाने के भित्ति चित्रों ने लघु चित्र शैली का मार्ग प्रशस्त किया कब? छठवीं शताब्दी के बाद, आठवीं शताब्दी के बाद, दसवीं शताब्दी के बाद या फिर ग्यारहवीं शताब्दी के बाद? तो सही उत्तर है छठवीं शताब्दी के बाद। दोस्तों, भारत में चित्रकला गुप्त काल में अपने चरम पर थी। गुप्त काल तक चित्रकला में पूर्णत्व आ गया था। इसी कारण छठवीं शताब्दी ईस्वी के बाद लघु चित्र शैली का मार्ग प्रशस्त हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, मंदिर निर्माण कला में विमान शैली का प्रचलन किसके शासनकाल में हुआ था? मौर्य वंश, चोल वंश, गुप्त वंश या राष्ट्रकूट वंश? तो सही उत्तर चोल वंश हो जाएगा। मंदिर निर्माण कला में विमान शैली का प्रचलन चोल शासनकाल में हुआ था। विशालकाय विमान शिखर, मध्य में विस्तृत आंगन और प्रवेश द्वार चोल मंदिरों की विशेषता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, तंजौर के वृहद मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो दोस्तों, तंजौर या तंजाउर को मंदिरों की नगरी कहना अधिक उपयुक्त होगा। यहाँ पर अनेक छोटे बड़े कई मंदिर हैं। तंजौर चोल शासक राजराज प्रथम, यहाँ पर राजराज प्रथम ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। राजराज प्रथम, इसका शासनकाल 985 से 1012 ईस्वी है। इसके द्वारा निर्मित भव्य बृहदेश्वर मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, अजंता की गुफाओं में किसका चित्रण है? आपको बताना है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? अजंता की जो गुफाएं हैं वहां पर किसका चित्रण है? तो ये जातक कथाओं का चित्रण है जो कि बौद्ध धर्म से संबंधित है। दोस्तों, अजंता की गुफाओं में जातक कथाओं का चित्रण किया गया है। अगला प्रश्न है, गोमतेश्वर की मूर्ति कहाँ पर स्थित है? पश्चिमी बंगाल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक या ओडिशा में? तो सही उत्तर कर्नाटक में स्थित है गोमतेश्वर की मूर्ति और इसका निर्माण चामुंड राय ने करवाया था। अगला प्रश्न, तिथि बताना है, कोणार्क मंदिर का निर्माण कब किया गया था? तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसमें पूछा गया है कि कोणार्क मंदिर, कोणार्क मंदिर का निर्माण कब किया गया था? तो सही उत्तर कोणार्क मंदिर का निर्माण दोस्तों ये 1244-45 में हुआ था। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए 1245 एडी। दोस्तों, ओडिशा के कोणार्क मंदिर सूर्य देवता को समर्पित है, जो सामान्यतः काला पैगोडा के नाम से विख्यात है। इस मंदिर का निर्माण लगभग 1244 से 45 ईस्वी में हुआ था। इस मंदिर का निर्माण 13वीं शताब्दी के गंग शासक नरसिंह देव प्रथम के द्वारा करवाया गया था। तो विकल्प ए आपका निकटतम उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों, बोधगया में प्रसिद्ध महाबोधि मंदिर का निर्माण किस शासक के द्वारा कराया गया था? तो उत्तर है अशोक के द्वारा। दोस्तों, बोधगया के प्रसिद्ध महाबोधि मंदिर का निर्माण प्रसिद्ध मौर्य शासक अशोक के द्वारा करवाया गया था और महाबोधि मंदिर बोधगया के उसी स्थान पर निर्मित है जहां भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। अगला प्रश्न है, तिरुपति मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो तिरुपति का वेंकटेश्वर मंदिर आंध्र प्रदेश में स्थित है। याद रखिएगा, तिरुपति वेंकटेश्वर मंदिर आंध्र प्रदेश में है और ये मंदिर दक्षिण भारतीय मंदिर स्थापत्य का अद्भुत नमूना है। अगला प्रश्न है, महाबलेश्वर स्थित है कहाँ पर? तो सही उत्तर महाबलेश्वर महाराष्ट्र में स्थित है और महाबलेश्वर महाराष्ट्र का सुंदर पहाड़ी नगर है। यहाँ झील तथा सुंदर बाग है और यह एक पर्यटक स्थल है। अगला प्रश्न है, संगम काल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण नगर कौन सा था? आपको बताना है। अरिकामेडु, कावेरीपट्टनम, पुहार या मदुरै? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा मदुरै, ऑप्शन डी। दोस्तों, कावेरीपट्टनम पुहार संगम युग में चोलों का प्रमुख बंदरगाह था। मदुरा या मदुरै पांड्यों की राजधानी थी और प्रथम और तृतीय संगम मदुरै में हुए थे। मदुरै संगम युग में सर्वाधिक महत्वपूर्ण था। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शिलालेख चालुक्य सम्राट पुलिकेशिन द्वितीय से संबंधित है? मस्की, हाथी गुम्फा, एहोल या नासिक? तो सही उत्तर एहोल अभिलेख, ऑप्शन सी। दोस्तों, एहोल प्रशस्ति चालुक्य सम्राट पुलिकेशिन द्वितीय से संबंधित है। यह लेख एक प्रशस्ति के रूप में है, इसकी भाषा संस्कृत है और इसकी लिपि दक्षिणी ब्राह्मी है। इस प्रशस्ति की रचना रवि कीर्ति के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व धरोहर या वर्ल्ड हेरिटेज साइट नहीं है? खजुराहो के मंदिर, भीमबेटका की गुफाएं, सांची के स्तूप या मांडू का महल? तो सही उत्तर मांडू का महल। दोस्तों, आप जान लीजिए कि यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में मध्य प्रदेश के ऐतिहासिक स्थलों में खजुराहो के मंदिर, भीमबेटका की गुफाएं और सांची का स्तूप है। मांडू का महल इस सूची में शामिल नहीं है। अगला प्रश्न है, सोनगिरी जहां 108 जैन मंदिर बने हुए हैं, किसके सन्निकट स्थित है? दतिया, झांसी, ओरछा या फिर ललितपुर? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? दतिया मध्य प्रदेश, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। आप जान लीजिए सोनगिरी दतिया मध्य प्रदेश में है। ये दिगंबर जैनियों का पवित्र स्थान है और सोनगिरी के चारों ओर सफेद जैन मंदिर स्थापित हैं।
अगला प्रश्न है, मंदिर स्थापत्य के बारे में निम्नलिखित में कौन से कथन सत्य हैं, आपको बताना है। पहला है, स्वतंत्र आधार चूना पत्थर के मंदिरों का उद्भव गुप्त काल में माना जाता है, सही है। लाड़खा जो कि एक प्रारंभिक मंदिर है, बादामी के चालुक्यों से संबंधित है, सही है। खजुराहो के मंदिरों में मंदिर के समस्त खंड आंतरिक और बाह्य रूप से जुड़े हुए हैं, सही है। कांची का कैलाशनाथ मंदिर द्रविड़ शैली का सबसे प्रारंभिक स्वतंत्र आधार का मंदिर है, तो ये आपका गलत है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा सही है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, <clears throat> देखिए आप देख लीजिए, महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। सही उत्तर एक दो तीन हो जाएंगे। यहाँ पर आप देखिए एक दो तीन सही हो जाएगा। तो देखिए स्वतंत्र आधार के मंदिरों का उद्भव जो है दोस्तों ये गुप्त काल में माना जाता है। लाड़खा एक जगह है जो कि एक प्रारंभिक मंदिर है, बादामी के चालुक्यों से संबंधित है। खजुराहो के मंदिरों में समस्त खंड आंतरिक और बाह्य रूप से जुड़े हैं। कांची का कैलाशनाथ या कैलाशनाथर मंदिर पल्लवकालीन स्थापत्य है और ये मंदिर राजसिंह शैली के चरमोत्कर्ष को व्यक्त करता है। इसमें द्रविड़ शैली के समस्त लक्षण विद्यमान हैं, लेकिन ये द्रविड़ शैली का सबसे प्रारंभिक स्वतंत्र आधार मंदिर नहीं है। इसका निर्माण नरसिंह वर्मन द्वितीय या राजसिंह के समय में प्रारंभ हुआ और इसके उत्तराधिकारी महेंद्र वर्मन द्वितीय के समय रचना पूर्ण हुई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित नगरों में से किस एक के निकट पलिताड़ा मंदिर स्थित है, आपको बताना है। तो पलिताड़ा मंदिर भावनगर में स्थित है। दोस्तों आप जान लीजिए, पलिताड़ा का पवित्र जैन मंदिर गुजरात के भावनगर जिले की शत्रुंजय पहाड़ियों पर अवस्थित है और ये मंदिर जैन तीर्थंकर आदिनाथ को समर्पित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्राचीन भारत में गुप्त काल से संबंधित गुफा चित्रांकन के केवल दो उदाहरण उपलब्ध हैं। इनमें से एक अजंता की गुफाओं में किया गया चित्रांकन है। गुप्त काल के चित्रांकन का दूसरा अवशिष्ट किस स्थान पर उपलब्ध है? बाघ गुफाएं, एलोरा गुफाएं, लोमस ऋषि की गुफा या नासिक गुफाएं। तो सही उत्तर है बाघ गुफाएं। दोस्तों गुप्त काल में गुफा चित्रांकन का दूसरा उदाहरण बाघ की गुफाएं हैं, जिनकी तिथि गुप्तकालीन है और इन गुफाओं के चित्र लोक जीवन से संबंधित हैं, जहां पर अजंता गुफाओं के चित्र बौद्ध धर्म से संबंधित हैं, जबकि लोमस ऋषि की गुफा मौर्यकालीन है, जो कि बराबर की पहाड़ियों में स्थित है, जो बिहार के जहानाबाद जिले में है, और नासिक गुफाएं सातवाहन काल की हैं। <clears throat> अगला प्रश्न है, भारतीय शिलावास्तु के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर तीन कथन आपके दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि कौन से कथन सही हैं। देखिए, बादामी की गुफाएं भारत की प्राचीनतम अवशिष्ट शैलकृत गुफाएं हैं, सही नहीं है। बराबर की शैलकृत गुफाएं सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा मूलतः आजीविकों के लिए बनवाई गई थीं, ये भी सही नहीं है। और एलोरा में गुफाएं विभिन्न धर्मों के लिए बनाई गई थीं, तो केवल तीन आपका सही उत्तर है। दोस्तों आप जान लीजिए, बराबर की शैलकृत गुफा सम्राट अशोक ने आजीवक संप्रदाय के अनुयायियों को प्रदान की थी और इन गुफाओं में आप जान लीजिए कर्ण चौपड़, विश्व झोपड़ी और सुदामा गुफा प्रमुख है। एलोरा की गुफाएं महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में हैं। ये बौद्ध धर्म, हिंदू और जैन धर्म से संबंधित हैं। और बादामी की शैलकृत गुफाएं भारत की प्राचीनतम गुफाएं नहीं हैं। भारत की प्राचीनतम गुफाएं भीमबेटका मानी जाती हैं। तो कथन एक दो गलत है, कथन तीन आपका सही है। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से मिलान करिए और दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करिए। तो यहाँ पर कार्ले गुफा मंदिर ये हीनयान शाखा से संबंधित है। खंडगिरी के पत्थर काटकर बनाए गए भवन जैन धर्म से। बाघ गुफा ये महायान शाखा से संबंधित है और बादामी गुफा मंदिर शैव धर्म से संबंधित है। सही उत्तर तीन चार एक दो हो जाएगा। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। दोस्तों कार्ले गुफा मंदिर हीनयान ये कट्टरपंथी बौद्ध भिक्षुओं का संप्रदाय था, इसे श्रावक यान भी कहा जाता था। खंडगिरी के पत्थर काटकर बनाए गए भवन जैन धर्म से संबंधित हैं। खंडगिरी ओडिशा और उदयगिर में खारवेल ने जैनों के लिए बनवाए थे। बाघ गुफा बौद्ध महायान धर्म से संबंधित है और बादामी में चालुक्य पुलकेशिन प्रथम ने शैव मंदिर का निर्माण कराया था। अगला प्रश्न, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है और दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करना है। इसमें स्थान और स्मारकों का चयन करना है। एलिफेंटा, तो याद रखिएगा एलिफेंटा जो है ये क्या है, ये गुफाएं हैं। श्रवण बेलागोला, याद रखिएगा श्रवण बेलागोला दोस्तों यहाँ पर मूर्ति है गोमतेश्वर की। खजुराहो, तो खजुराहो जो है ये आपका आ, मंदिर हो जाएगा और सांची में स्तूप। तो तीन चार दो एक यहाँ पर विकल्प देखते हैं, तीन चार दो एक ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नांकित जोड़ों में किसका सुमेलन है? तो इसमें केवल एक जोड़ा सुमेलित है, आपको बताना है।
एलोरा की गुफाएं शक गलत है। मीनाक्षी मंदिर पल्लव, ये भी गलत हो जाएगा। खजुराहो मंदिर चंदेल, तो आपने पढ़ा है खजुराहो मंदिर चंदेलों के द्वारा बनवाया गया था, और डी भी आपका गलत हो जाएगा। तो एलोरा आधुनिक महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है। ये दोस्तों शैलकृत गुफा मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। ये गुफाएं विभिन्न कालों में बनी हैं, किंतु शकों से इनका कोई संबंध नहीं है। मीनाक्षी मंदिर पांड्यों द्वारा और महाबलीपुरम के मंदिर पल्लव शासकों द्वारा निर्मित किए गए हैं। खजुराहो मंदिरों की स्थापना चंदेलों के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करना है। इसमें गुप्त मंदिर और उनके स्थानों का मिलान करना है। देखिए महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, ईंट निर्मित मंदिर, तो ये भीतर गांव का मंदिर ईंट निर्मित है। दशावतार मंदिर देवगढ़ में स्थित है। शिव मंदिर जो है ये भूमरा का शिव मंदिर है और विष्णु मंदिर एरण का विष्णु मंदिर है। तो तीन दो चार और एक सही विकल्प हो जाएगा। तीन दो चार एक ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, निम्नलिखित ऐतिहासिक स्थलों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर देखिए कि अजंता की गुफाएं, लेपाक्षी मंदिर, सांची स्तूप, इनमें से कौन सा भित्ति चित्रकला के लिए भी जाना जाता है? तो अजंता की गुफाएं और लेपाक्षी मंदिर एक और दो, याद रखिएगा दोस्तों। अजंता की गुफाएं और लेपाक्षी मंदिर में भित्ति चित्रकला के साक्ष्य एकदम स्पष्ट हैं, किंतु सांची स्तूप में भित्ति चित्रकला के साक्ष्य स्पष्ट नहीं हैं। यहाँ पर स्थित तोरण द्वारों पर बुद्ध के जीवन की घटनाओं और जातक कथाओं का वर्णन है। चूँकि तोरण स्तूप के भाग के रूप में नहीं माने जा सकते हैं, इसलिए विकल्प बी आपका सही उत्तर हो जाएगा एक और दो में। अगला प्रश्न है, अजंता और महाबलीपुरम के रूप में ज्ञात दो ऐतिहासिक स्थानों में कौन-कौन सी बातें समान हैं? देखिए, दोनों एक ही समय काल में निर्मित हुए थे, सही नहीं है। दोनों एक ही धार्मिक संप्रदाय से संबंधित हैं, ये भी सही नहीं है। दोनों में शिलाकृत स्मारक है, ये आपका सही है, केवल और केवल तीन। दोस्तों, महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में अजंता की पहाड़ी स्थित है। इसका निर्माण ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी से लेकर सातवीं शताब्दी ईस्वी तक हुआ है। दूसरी शताब्दी तक यहाँ हीनयान मत का प्रभाव था, उसके बाद महायान मत का। बुद्ध और बोधिसत्वों की प्रतिमाओं में अजंता की गुफाएं बौद्ध धर्म द्वारा प्रेरित और उनकी करुणामय भावनाओं से भरी हुई शिल्पकला और चित्रकला से ओतप्रोत हैं। और अजंता में स्थित जो मूर्तियां हैं वो एकात्मक पत्थर पर निर्मित हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, जो अजंता में अजंता में मूर्तियां हैं एकात्मक पत्थर पर निर्मित हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए।
देखिए, ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है और एक और प्रसिद्ध तथ्य है कि जो नरसिंह वर्मन प्रथम थे, इनके समय में जिसकी उपाधि महामल्ल भी है, मामल्ल शैली का निर्माण हुआ था। इसके अंतर्गत दो प्रकार के स्मारक बने, मंडप और एकात्मक मंदिर, जिनको रथ कहा गया। मामल्लपुरम या महाबलीपुरम में इस मंदिर के सभी स्मारक स्थित हैं और महाबलीपुरम में रथ मंदिर वैदिक परंपरा से संबंधित एकात्मक मंदिर हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर मिलान करना है सूची एक का सूची दो से। हम्पी तो ये कर्नाटक राज्य में स्थित हैं, नागार्जुनी कोंडा आंध्र प्रदेश राज्य में, शिशुपालगढ़ आपका ओडिशा में स्थित है और अरिकामेडु पुडुचेरी। दो तीन चार और एक, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, ओडिशा में नष्ट होने से बचे निम्नांकित मंदिरों में सबसे बड़ा और सबसे ऊंचा मंदिर कौन सा है, आपको बताना है। ये प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। सही उत्तर लिंगराज मंदिर। दोस्तों, ओडिशा के नष्ट होने से बचे जो मंदिर हैं, सबसे बड़ा और सबसे ऊंचा लिंगराज मंदिर है। इसका शिखर 180 फीट ऊंचा है। इसके शिखर पर आमलक और कलश है और इसके जगमोहन की छत पिरामिड आकार की है और <clears throat> लिंगराज मंदिर ये शुद्ध नागर शैली में बना हुआ है। अगला प्रश्न है, महाबलीपुरम का सप्तरथ मंदिर बनवाया गया था किसके द्वारा? तो सही उत्तर है नरसिंह वर्मन के द्वारा। दोस्तों, पल्लव शासक नरसिंह वर्मन प्रथम, जिसका शासनकाल 630 से 668 ईस्वी है, इसके समय में मामल्ल शैली का विकास हुआ और इसके काल तक यहाँ दो प्रकार के <clears throat> स्मारक बने, मंडप और एकात्मक मंदिर, जिनको कि रथ कहा जाता है। तो सही उत्तर मामल्लपुरम में इस शैली के प्रमुख स्मारक हैं। सप्तरथ मंदिर नरसिंह वर्मन प्रथम द्वारा बनवाया गया था और इन रथों को सप्त पैगोडा भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित मंदिरों के कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करिए। तो यहाँ पर <clears throat> जो कालानुक्रम के अनुसार है मंदिरों का निर्माण, सप्त पैगोडा शैली, उसके बाद सप्त पैगोडा पहले स्थान पर आ जाएगा यानी चार। उसके बाद आपका आता है महाबलीपुरम का तटीय मंदिर, तीन हो जाएगा। बृहदेश्वर मंदिर एक हो जाएगा। उसके बाद गंगई कोंड चोलपुरम मंदिर राजेंद्र प्रथम। तो चार तीन एक और दो, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। <clears throat> अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन से सूर्य मंदिरों के लिए विख्यात हैं, आपको बताना है। अरसवल्ली, अमरकंटक और ओंकारेश्वर। तो इसमें से केवल एक आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, अरसवल्ली मंदिर भारत के आंध्र प्रदेश के अरसवल्ली गांव में स्थित है। सातवीं शताब्दी का एक प्रमुख सूर्य मंदिर है। ओंकारेश्वर मंदिर मध्य प्रदेश के खंडवा जनपद में है। ये भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में एक है। अमरकंटक, नर्मदा, सोन आदि नदियों का उद्गम स्थल है और ये हिंदुओं का प्रसिद्ध तीर्थ भी है। जलेश्वर या ज्वालेश्वर धाम मंदिर गौरेला अमरकंटक से 25 किलोमीटर दूर है और ये खूबसूरत मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करिए और दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करिए। तो नालंदा ये विश्वविद्यालय यानी शिक्षा का केंद्र, सारनाथ अशोक स्तंभ, सांची स्तूप और कोणार्क सूर्य मंदिर के लिए विख्यात है। दो एक चार तीन, यहाँ पर देखिए दो एक चार तीन, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, भारत के कला और पुरातात्विक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस एक का सबसे पहले निर्माण किया गया था? भुवनेश्वर स्थित लिंगराज मंदिर, धौली स्थित शैलकृत हाथी, महाबलीपुरम स्थित शैलकृत स्मारक या उदयगिर स्थित वाराह मूर्ति। तो सही उत्तर है धौली स्थित शैलकृत हाथी। दोस्तों, भुवनेश्वर स्थित लिंगराज मंदिर नागर शैली में बना है। लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर का मुख्य मंदिर सातवीं शताब्दी में ललाटे डुकेसरी ने बनाया था, जबकि इसके वर्तमान स्वरूप का निर्माण जजात केसरी ने ग्यारहवीं शताब्दी में कराया था। धौली स्थित शैलकृत हाथी का निर्माण तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में मौर्य सम्राट अशोक के समय में हुआ और महाबलीपुरम में स्थित शैलकृत स्मारक का निर्माण पल, पल्लवों के शासनकाल में सातवीं शताब्दी में हुआ है, जबकि उदयगिरि के वाराह मूर्ति का निर्माण गुप्त काल में हुआ है। तो सही उत्तर सबसे पहले धौली स्थित शैलकृत हाथी का निर्माण हुआ है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो प्राचीन भारत के इतिहास के अंतर्गत स्थापत्य कला से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के साथ कला और संस्कृति खंड के लिए तथा विभिन्न राज्यों द्वारा आयोजित शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के भारतीय इतिहास विषय के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।